सारे दर्शकों ने देसी पत्रकार करमू की राम राम। इमरजेंसी लाइव है यू, और you emergency live है नवीन जयहिंद, जो कि फरसाधारियां का आगे है, नवीन जयहिंद का आगे है। Haryana सरकार झुकी के घुटने पर आएगी के घुटने टेक दिए गए। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी खबर है। जितने भी दर्शक मेरे को जुड़ रहे हैं, लाइव जुड़ रहे हैं, वो अगले अगले शेयर करते रहो। सच्चाई बात यह है भाई, परावर वाली जमीन को लेकर के बहुत उठापटक चल रही थी। नवीन जयहिंद की बात करा तो उसके बीच में चाहे मुंडन की बात हो, चाहे पहले जब पहले की बात उठाई जाओ तो तिरंगा यात्रा हो, या उसके बाद बेरोजगारों की बारात हो, बहुत सारे मुद्दे उठे हैं। तो उन मुद्दे लेके बार बार आवाज उठती रही। लेकिन आज कार्तिक शर्मा की जो स्टेटमेंट जारी हुई कि भाई कैबिनेट में यह बात मंजूर कर ली गई है, भाई परावर वाली जमीन को गोड संस्था के लिए नॉमिनेट कर दिया गया है। यह एक अलग बात है, अगले दिनों में देखने वाली बात रहेगी। 21 मई का जो टेम नवीन जयहिंद ने रख रखा है ब्राह्मण महाकुंभ का, परशुराम जन्मोत्सव का, उसमें ही के मामला रहेगा, क्योंकि ऐसा लगा है भाई फरसाधारियां का आगे और नवीन जयहिंद का आगे सरकार ने घुटने टेक दिए हैं। बहाना कुछ भी हो सके है, माध्यम कुछ भी हो सके है, हालांकि माध्यम बन गया है कार्तिकेय शर्मा, जो विनोद शर्मा उनके लड़के हैं, कार्तिकेय शर्मा सांसद हैं, राज्यसभा है, उनने स्टेटमेंट जारी कराया है। लेकिन फिलहाल जो हमारे पे इनपुट है वह यह है, नवीन जयहिंद के खेमा में काफी खुशी की लहर है और उनके तरफ से भी बात आ रही है भाई ईव you जो 21 मई का जो कार्यक्रम है यू और भी भव्य होगा और भी बड़ा होगा, क्योंकि सेलिब्रेशन मनाया जाएगा। लेकिन इस बात की वीडियो के माध्यम से पुष्टि हुई कि भाई जिस तरह कार्तिकेय शर्मा ने बयान जारी कराया भाई कैबिनेट में यू मंजूर कर लिया, तो इसका मतलब डर गए के घुटना पर आ गए के क्या 21 मई की जो ताबड़तोड़ भीड़ होनी थी 36 बिरादरी की, परशुराम जन्मोत्सव जो मनाया जाना था, क्या उससे पहले खौफ है, डर है? तो हम बताओ कमेंट करके तो हमने क्या लगा है। एक बात सुनो भाई, जितने भी दर्शक लाइव जुड़ रहे हैं अगले अगले शेयर करते रहो और बताओ इस बात को भाई। जैसे नवीन जयहिंद ने एक बात कही थी भाई रेणुका धाम या फिर महाकाल की पूजा या फिर बाबा भोलेनाथ के दर्शन करने स्पेशल गए और मुंडन, जब मुंडन होया तो वो केस भी रेणुका धाम और भी जो धार्मिक स्थल थे उन पर ले जाके केस को एक किस्म का समर्पित करने वाली बात आई थी। क्या सरकार के ऊपर प्रेशर था प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से? क्या सरकार घबरा गई थी, डर गई थी? ये देखने वाली बात अगले दिनों में यार होगी अब भाई सरकार की अगली रणनीति क्या होगी। फिलहाल सरकार नहीं सोच रही है अब भाई 21 मई का जो बहुत बड़ा महाकुंभ होना है भगवान परशुराम जन्मोत्सव पे, उससे पहले हम यह घोषणा कर दिया अब भाई <clears throat> जो गौड़ संस्था है उसकी डिमांड मान ली गई है, लेकिन जैसे हमने दिन में संपर्क कराया, हाँ शाम को संपर्क कराया था नवीन जयहिंद को हमारी टीम ने, तो उसका कहना नू था कि भाई मंदिर पहले चाहिए, मंदिर बनेगा तो ठीक है, मंदिर नहीं तो संस्था की तो बात है ही है, लेकिन पहला मंदिर फिर संस्था, पहले मंदिर फिर विद्या मंदिर, भगवान परशुराम का मंदिर पहले और विद्या का मंदिर बाद में। तो अब यह बात देखने वाली बात रहोगी 21 तारीख ना हुआ के, हालांकि प्रशासन पे, सरकार पे और मुख्यमंत्री या बात करा कितने कितने घुटने पर तो जरूर आए हैं। जो सिखा, जो चोटीदारी, जो एक मामला चला ट्रेंडिंग में, यदि जो चोटीदारी गंजे हुए तो सरकार उसका दबाव में आएगी ये नवीन जयहिंद के या फरसाधारी का दबाव में आएगी ये सवाल है भाई बड़े बड़े। तो ये बहुत बड़ी बात है, जय फरसाधारी या नवीन जयहिंद आवाज नहीं उठाते तो सरकार इसका मतलब कुछ करने वाली कौन थी के। तो ऐसा क्या मामला हो गया अगले सरकार ने 21 मई का कार्यक्रम था पहले या घोषणा करनी पड़ेगी, माध्यम बना कार्तिकेय शर्मा। तो ये बात सोचने वाली है भाई। लेकिन नवीन जयहिंद की तरफ से जो हमारे पे इनपुट आई वह यह है 21 मई का कार्यक्रम हर हालत में होगा, छत्ती बिरादरी का होगा और ना रुके ना रुकेगा, चाहे में कर लो तो घोषणा होली कोई बात नहीं, लेकिन एक बात है गर्दन कट जाएगी और लेकिन कार्यक्रम नहीं होगा। ये बात सुनने में आई है। यह बात देखने वाली होगी भाई मुख्यमंत्री का या भारत Haryana सरकार का स्टैंड के रहूगा। ये इसमें दो ट्विस्ट हैं भाई, एक तरफ है नवीन जयहिंद की जिद, फरसाधारियां की जिद, अब भाई 21 महीना हमने भगवान परशुराम का जन्मोत्सव मनाना है मनाना है, क्योंकि जब तारीख थी पहली 22 तारीख वह रद्द हो गई थी 22 अप्रैल की, तो वह रद्द हुई तो उस क्योंकि भगवान परशुराम का अपमान होया था तो वह होनी होनी है, उनका स्टैंड क्लियर है, वह होगी क्योंकि अपमान भगवान परशुराम का होया था। दूसरी बात इब्नू देखने वाली बात रहोगी 21 महीने कितनी संख्या उड़ा जुड़ेगी, छत्ती बिरादरी की कितनी संख्या जुड़ेगी। हालांकि सरकार इसका मतलब दबाव में है, प्रेशर है, घुटने पहल लिए हैं और घोषणा कर दी है भाई कैबिनेट में मंजूरी हो गई है। लेकिन नवीन जयहिंद की टीम की तरफ जब हमने हमारी टीम ने संपर्क कराया तो उनका स्टैंड क्लियर था भाई हमारा मकसद है भगवान परशुराम का जो जन्मोत्सव है उसके उपलक्ष्य में मंदिर का प्रतिमा की स्थापना जरूर होगी, हर हालत में होगी। ये देखने वाली बात रहोगी, प्रशासन या सरकार नवीन जयहिंद को रोकेगी या नू कहोगी भाई हमने बात मान ली तो भाई यू 21 मई का कार्यक्रम क्यों? यह बहुत बड़ी बात है भाई, इन हल्का मना लियो। फिलहाल ताजा अपडेट क्या है भाई, Haryana सरकार घुटने पर आ गई है। नवीन जयहिंद या फरसा Haryana जो कार्यक्रम करे और जो दबाव बना तो उसका असर देखने साफ तौर पर मिल जाए। यदि दबाव या असर नहीं होता तो मेरे ख्याल तक घोषणा करने की या फिर कैबिनेट में मंजूरी देने की जरूरत कौन थी, क्योंकि नवीन जयहिंद ने साफ तौर पर कहा था या तो मुख्यमंत्री झूठ बोलना छोड़ दें और भाई हम गर्दन कटा लेंगे लेकिन अन्याय को सहन नहीं करांगे। और जो ट्रेंडिंग में चला चोटी वाले गंजे, तो बात कंस की भी आई, बात इस तरह की भी आई <clears throat> भाई अन्याय को सहन नहीं करांगे। तो फिलहाल एक बात देखने वाली रहोगी भाई, 21 महीने एक तरफ नवीन जयहिंद या फरसा Haryana का कार्यक्रम होगा, दूसरी तरफ सरकार की के के अटकलबाजी, के के सोसेबाजी, के के प्रोपेगेंडे चलेंगे। देखने वाली बात यह रहोगी और ट्विस्ट पक्के आएंगे, उतार चढ़ाव खूब आएंगे। तो फिलहाल ये ताज़ा अपडेट लेके मैं लाइव जुड़िया था। जितने भी दर्शक मेरे को जुड़े हैं इस जानकारी ने सारे तक पहुंचा दो भाई। फिलहाल Haryana सरकार नवीन जयहिंद और फरसा धारियां का आगे झुक ली है। आपने क्या लगा है जो यह लड़ाई है 21 मई तक किस रूप में जा सके है, क्या स्वरूप ले सके है, <clears throat> आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दियो। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं थारा देसी पत्रकार करमू। जय हिंद, जय Haryana, जय जवान, जय किसान।
वो जमीन पहरावर की गौड़ ब्राह्मण कॉलेज को मिलेगी, ये तय है। 2009 से ये जमीन लीज पर ली गई थी, 2042 में खत्म होनी थी। अब 2022 से नए सिरे से और 33 साल के लिए 2055 तक इस लीज को रिन्यू किया जाएगा।
मैं धन्यवाद करना चाहता हूं आपके माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी का। ये एक ऐतिहासिक फैसला था और जब ये डिमांड माननीय मुख्यमंत्री जी के सामने रखी गई थी परशुराम महाकुंभ के दौरान, तो उन्होंने उसी वक्त इस डिमांड को मान लिया था और आज उसका डिमांड को कार्यान्वित करने का भी काम किया है कैबिनेट के फैसले से, वो भी मोहर लग के ये काम पूरा हो गया। और अब बहुत ही जल्द ये ज़मीन आगे, अब बल्कि सिर्फ 16-17 साल की मियाद बची थी, उन्होंने तो उसको बढ़ाकर अब 33 साल की फ्रेश मियाद कर दी है। तो ये बहुत ही अच्छी सराहनीय बात है और मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूँ और मैं पूरी कैबिनेट का भी धन्यवाद करना चाहता हूँ और माननीय मुख्यमंत्री जी का भी खासकर, क्योंकि उन्होंने जो कहा था वो कर दिया। देखिए, मैं एक सकारात्मक सोच का व्यक्ति हूँ। मैं मानता हूँ कि हमें आगे बढ़ना चाहिए और ये नए सिरे से लीज़ मिलने के बाद अब 33 साल की लीज़ है और इसलिए हम लोग उसके ऊपर कोई प्रोजेक्ट बना सकते हैं। मैं तो ये बल्कि यही कहना चाहूँगा कि हमारे को अपनी सारी ताकत लगानी चाहिए कि हम उसको ज़मीन का क्या करें, कैसे कार्यान्वित करें और गौड़ संस्था उसके ऊपर क्या करे, कोई वेटनरी अस्पताल बनाए, कोई कॉलेज बनाए, ताकि बच्चों का उसमें फ़ायदा हो सके और समाज का फ़ायदा हो सके और 36 बिरादरी का फ़ायदा हो सके, उस तरफ ध्यान।